पर्यावरण अध्ययन कक्षा पाँच, पाठ पाँच। ज्ञानेंद्रियों का कमाल। बच्चों, हमारा शरीर अलग अलग अंगों से बना है। कुछ अंग हमारे शरीर के अंदर हैं, जिसे हम आंतरिक अंग या इंटरनल ऑर्गन्स कहते हैं। तो कुछ अंग शरीर के बाहर, इन अंगों को बाह्य अंग या एक्सटर्नल ऑर्गन कहते हैं। हमारे शरीर में कुछ अंग छोटे हैं तो कुछ अंग बड़े, और सभी अंगों का अपना अपना कार्य होता है। हमें स्वास्थ्य और जिंदा रहने के लिए सभी अंगों का एक साथ कार्य करना आवश्यक होता है। अब हम कुछ खास अंगों के बारे में जानेंगे और ये खास और विशेष अंग यानी स्पेशल बॉडी पार्ट्स है ज्ञानेंद्रियाँ। और ये पांच ज्ञानेंद्रियाँ हैं आँख, नाक, जीभ, त्वचा और कान। इनका अपना अपना कार्य होता है। चलिए अब हम एक एक करके सारे ज्ञानेंद्रियों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नाक। नाक हमारे शरीर में एक है और वह सुगंध यानी सूंघने का काम करता है, यानी स्मेल अच्छा है या बुरा। यदि आप बेडरूम में सो रहे हो और मम्मी किचन में समोसे तल रही हो तो किचन से ही आपको समोसे का स्मेल आने लगेगा। यह पता आपको कैसे चलता है? नाक के द्वारा। यदि आप किसी बगीचे में सैर कर रहे हो और बहुत सारे गुलाब के फूल खिले हो तो गुलाब के फूल की खुशबू भी आपको नाक द्वारा पता चल जाती है। इसी तरह यदि किसी ने इत्र लगाया हुआ हो, परफ्यूम लगाया हुआ हो, उस व्यक्ति के पास से होकर आप गुजर रहे होते हैं तो आपको उस परफ्यूम की भी खुशबू नाक द्वारा पता चल जाती है। आप देख सकते हैं पिक्चर में एक गार्बेज वाली जगह है जहां कूड़ा करकट भरा हुआ है, सड़ा गला चीज है वहां। यदि आप इस जगह से भी गुजर रहे होंगे तो आपको यहाँ से बदबू का भी पता चलता है। तो नाक सूंघने का काम करता है, ये हमारा सेंस ऑर्गन है जो सूंघने या स्मेल, अच्छी या बुरी स्मेल का पता कराता है। दूसरा सेंस ऑर्गन या दूसरी ज्ञान इंद्रियां जो हम देख पा रहे हैं वह है आँख। हमारे शरीर में दो आँखें होती हैं और इनका काम होता है देखने का। आप किसी चीज़ को देखते हैं, जैसे आपका फेवरेट कार्टून शो अगर आ रहा हो, फेवरेट मूवी आ रहा हो, तो आप आँखों द्वारा उसे देखते हैं। इसी तरह किताबें अगर पढ़नी हो तो आप आँखों द्वारा पिक्चर्स को, किताबों को देखते हैं। आप अपने आसपास के पेड़ पौधे, जीव जंतु, व्यक्तियों को भी आँखों द्वारा ही देखते हैं। तो दूसरा सेंस ऑर्गन हमने क्या देखा? आँख, और इसका कार्य होता है देखने का।
नेक्स्ट हम देखते हैं तीसरा सेंस ऑर्गन यानी तीसरी ज्ञान इंद्रियाँ जो है कान। हमारे पास दो कान होती हैं और इनका काम होता है सुनना। आप देख सकते हैं पिक्चर में एक बस है। यदि बस गुजर रही है और हमें हॉर्न बजाती है तो हमें पता चल जाता है कि हमारे पीछे गाड़ी आ रही है। इसी तरह कोई अगर आपको आपके नाम से बुला रहा हो, एक कोई बच्चा शोर कर रहा हो, तो वो भी आप अपने कान से सुन सकते हैं। मधुर गीत या संगीत की ध्वनि भी हम कान द्वारा सुनते हैं। यदि आपकी मम्मी आपको बुला रही हो, टीचर्स आपके क्लास में आपका नाम बोल रहे हों, कोई भी निर्देश दे रहे हों, तो वह भी आप कान द्वारा ही पता कर पाते हैं। तो कान हमारा तीसरा सेंस ऑर्गन और इसका काम होता है सुनने का। अब हम देखते हैं चौथा सेंस ऑर्गन, टंग यानी जीभ। जीभ का क्या काम है? चखने का। यह हमें किसी भी भोजन का स्वाद का पता कराता है। जैसे नींबू खट्टी है, इमली खट्टी है, या कौन बताता है? जीभ। इसी तरह मिर्च जो बिल्कुल तीखी होती है, इसका पता भी हमें जीभ द्वारा ही होता है। आप देखिए मिठाई जितने सारे वो हम खाते हैं और वह मीठा है, यह भी हमें जीभ द्वारा ही पता चलता है। तो जो जीभ है, इस सेंस ऑर्गन का काम है टेस्ट करना, चखने का, और जीभ द्वारा ही हम बात कर पाते हैं। लास्ट यानी पांचवा सेंस ऑर्गन हम देख रहे हैं त्वचा या स्किन। त्वचा या स्किन द्वारा हम फील करते हैं या महसूस कर पाते हैं। जैसे पंख मुलायम है, यह हमें पता कैसे चलता है? यदि हम पंख को लेंगे, गालों पर घुमाएंगे या अपने किसी बॉडी पार्ट पर उसको घुमाते हैं तो वह मुलायम है या हमें स्किन द्वारा ही पता चलता है। बर्फ़ के टुकड़ों को यदि हम छूते हैं तो वह ठंडी है, चाय गर्म है, ये सब महसूस कैसे होता है हमें? त्वचा के द्वारा। तो त्वचा हमारे शरीर का बाहरी आवरण है, छूने और महसूस करने में हमारी मदद करता है। जो यानी अभी हमने पांच सेंस ऑर्गन या पांच ज्ञानेंद्रियों के बारे में बात किया। यह है कान, नाक, आँख, जीभ और त्वचा। ये सभी पांच अंग हमें बाहरी दुनिया का ज्ञान देती है, इसलिए हम इन्हें ज्ञानेंद्रियां कहते हैं। तो अभी हमने ज्ञानेंद्रियों के बारे में जाना जो हम मनुष्यों के पास है। इसी प्रकार हमारे आसपास के जितने भी जानवर हैं उनके पास भी ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं और हमसे ज़्यादा विकसित हैं। इसलिए जानवरों के पास जो ज्ञानेंद्रियां होती हैं उसे हम कह सकते हैं उनके पास सुपर सेंस है, शक्तिशाली ज्ञानेंद्रियां हैं। इसकी चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।